हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel triple C wifi study पर। आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस क्लास को। आज की इस क्लास में 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को शामिल किया है। ये सभी प्रश्न आपके होने वाले ट्रिपल सी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो आप सभी इस क्लास को लास्ट तक अवश्य देखें। जो भी साथी क्लास में आ चुके हैं, सबसे पहले आप सभी एक बार क्लास को शेयर कर दें ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को ज्वाइन कर पाएँ। और इस क्लास को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बता दें, जिन बच्चों का ट्रिपल सी का एग्जाम अगस्त में होने वाला है तो आप सभी के लिए न्यू बैच हमारे मोबाइल एप्लीकेशन पर लॉन्च हो चुका है। इस बैच में आप सभी अपना एडमिशन ले सकते हैं। इस बैच में एडमिशन लेने के लिए आप सभी के पास ट्रिपल सी वाईफाई स्टडी का मोबाइल एप्लीकेशन होना चाहिए। अगर आपने अभी तक triple C wifi study mobile application download नहीं किया है तो Google playstore पर जाएं और वहां पर triple C wifi study search करें और आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। ट्रिपल सी अगस्त बैच के अंदर आपको डुअल बैच मिलने वाला है, यानी एक तो हमारा जो कंप्लीट क्रैश कोर्स होता है चैप्टर वाइज MCQs का, वो आपको मिलेगा और एक इसमें आपको थ्योरी का बैच मिलेगा। तो ये कंप्लीट कोर्स होने वाला है ट्रिपल सी अगस्त एग्जाम के लिए, ठीक है। यहाँ पर एडमिशन आज से स्टार्ट हो गए हैं। अभी आप 50% डिस्काउंट के साथ में यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। क्लास आपके 15 जून से स्टार्ट हो जाएंगे। क्लास का समय होगा 5 पी एम। 5 पी एम पर आपको लाइव क्लास मिलेंगे और ये कंप्लीट बैच है जिसमें आपको थ्योरी भी मिलेगा और MCQs भी मिलेगा, साथ में सभी E-book भी मिलेंगे और टेस्ट सीरीज भी आपको मिलेंगे। सभी E-book यहाँ पर आपको बाइलिंगुअल होंगे, यानी हिंदी और अंग्रेजी दोनों में होंगे और जो भी क्लास आपके होंगे वो आपके बाइलिंगुअल होने वाले हैं। इस बैच का प्राइस है सेवन डबल नाइन और अभी आप इसे थ्री डबल नाइन यानी तीन सौ निन्यानवे रुपये में एनरोल कर सकते हैं। तो देर ना करें, डिस्काउंट का लाभ लें। और जिनका भी अगस्त में एग्जाम होने वाला है, यानी जिन बच्चों ने अपना फॉर्म जून मंथ में भरा है या फिर अभी आप इसी मंथ फॉर्म अप्लाई कर देते हैं तो आपका एग्जाम अगस्त में हो जाएगा और आप इस बैच में अपना एडमिशन ले सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का सबसे पहला प्रश्न क्या पूछा गया है। देखिए, आज का सबसे पहला प्रश्न है, कंप्यूटर में इंफॉर्मेशन डैश के रूप में स्टोर किया जाता है। कंप्यूटर में जो इंफॉर्मेशन होता है वो किस रूप में स्टोर होता है? वो एनालॉग डेटा होता है, डिजिटल डेटा होता है, मॉडर्न डेटा या बॉट्स डेटा। इसमें थे एक सही जवाब है, वो आपको बताना है कौन सा करेक्ट आंसर हो सकता है। कंप्यूटर में जो इंफॉर्मेशन रहती है वो किस रूप में होती है, तो आपको पता है वो डिजिटल फॉर्म में होती है। कैसी होती है? डिजिटल फॉर्म में होती है, ठीक है, या आप बोल सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होती है। इलेक्ट्रॉनिक अगर यहाँ कहीं दिया होगा ऑप्शन तो आप कर सकते थे, ठीक है। जैसे अधिकांश आपने देखा होगा जिसमें लगा होता है ई कॉमर्स। जैसे ई कॉमर्स की बात करें तो ई कॉमर्स का मतलब इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स।
है ना। ईमेल का मतलब इलेक्ट्रॉनिक मेल, तो जो इलेक्ट्रॉनिक है इसी को डिजिटल भी कहा जाता है। तो हमारे कंप्यूटर के अंदर जो भी डेटा होता है वो कैसा होता है, डिजिटल डेटा होता है। ओके, जैसे आपने अपना एक फोटो क्लिक किया और आपका जो फोटो है वो आपको आपके मोबाइल फ़ोन में दिख रहा है, तो वो कैसा फोटो है, वो डिजिटल डेटा है, है ना। वहाँ पर उसको आप डिजिटल डेटा बोल सकते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन बी होगा। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर सिस्टम में डैश के माध्यम से टेक्स्ट और न्यूमेरिकल डेटा प्रवेश करने की पद्धति सर्वाधिक सामान्य पद्धति है। देखिए, कंप्यूटर सिस्टम में किसके माध्यम से टेक्स्ट और जो न्यूमेरिकल डेटा है उसको आपको प्रवेश करना है, और उसके लिए सबसे अधिक या सबसे जो सामान्य पद्धति है वो आपको बतानी है। कीबोर्ड, स्कैनर, प्रिंटर या प्लॉटर। चलिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्नों को आज डिस्कस करेंगे इस क्लास में आप सभी के लिए। सो पूरा क्लास आप लोग करें और जिन बच्चों ने अभी तक क्लास को शेयर नहीं किया है तो आप सभी एक बार क्लास को शेयर अवश्य करें ताकि और भी साथी जिनका भी जुलाई में एग्जाम है वो भी इस बैच को ज्वाइन कर पाएँ, इस क्लास को पढ़ पाएँ, देख पाएँ। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर हो जाएगा कीबोर्ड। कीबोर्ड एक सामान्य पद्धति है जिससे हम आ, कोई भी टेक्स्ट या न्यूमेरिकल डेटा को हम कंप्यूटर तक पहुंचाते हैं, प्रवेश कराते हैं, एंटर करते हैं। ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे है कीबोर्ड। यहाँ पर आपको बताना है यूपीएस का फुल फॉर्म क्या होता है। यूपीएस का पूरा नाम आप सभी बताएंगे। तो यहाँ पर कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? यूपीएस का मतलब होता है uninterruptible power supply. Okay, option number B हो जाएगा, अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई, ये यूपीएस होता है, तो ऑप्शन आपका we correct हो जाएगा। अगला सवाल है, किस मेमोरी चिप की गति अधिक तेज होती है, फास्ट होती है? तो इसमें आपको बताना है क्या होगा सही जवाब, किस मेमोरी चिप की गति अधिक तेज या फास्ट होती है? डी रैम हो जाएगा या यस रैम हो जाएगा या कोई निश्चितता नहीं या इसमें से सभी। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर यस रैम होगा, स्टैटिक रैम हो जाएगा, स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी हो जाएगा, इसकी गति तेज होती है, फास्ट होती है। ठीक है, डी रैम की अपेक्षा अगर आप देखें तो। अगला सवाल का जवाब आप करेंगे, क्वेश्चन नंबर फाइव में पूछा गया है, सीपीयू का वह भाग जो अन्य सभी कंप्यूटर कंपोनेंट की गतिविधियों को कंट्रोल करता है, नियंत्रित करता है, उसे आप क्या कहते हैं? सीपीयू का वह भाग जो अन्य सभी कंप्यूटर कंपोनेंट की गतिविधियों को कंट्रोल करने का काम करता है, उन्हें नियंत्रित करने का काम करता है, तो उसे कहा जाता है control unit. Option number C होगा यहाँ पे, कंट्रोल यूनिट। और सीपीयू का फुल फॉर्म तो आपको पता ही है, है ना। सीपीयू का मतलब होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। अगला सवाल देखो, पूछा गया है कौन सी मेमोरी वोलेटाइल है, कौन सी मेमोरी वोलेटाइल है?
वोलेटाइल का मतलब क्या है? कौन सी मेमोरी अस्थाई है, यानी टेम्परेरी है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा रैम। रैम एक वोलेटाइल मेमोरी है या आप इसे अस्थाई मेमोरी बोल सकते हैं। बाकी अगर आप देखेंगे ROM, pen drive, hard disk, तो ये सब कैसी हैं? ये सब आपकी नॉन वोलेटाइल हैं, सब की सब नॉन वोलेटाइल हैं, सब के सब स्थायी मेमोरी हैं, स्थायी आप इन्हें बोलेंगे, ठीक है, यानी परमानेंट आप बोल सकते हैं। अगला सवाल देखो, तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में प्रयुक्त होता था, जो थर्ड जनरेशन के कंप्यूटर थे उसमें क्या इस्तेमाल होता था, कौन सी उसमें टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होती थी? जो आपके ये सवाल भी काफ़ी एग्जाम में पूछते हैं, जो थर्ड जनरेशन के कंप्यूटर थे उसमें क्या यूज होता था? आईसी का इस्तेमाल होता था, इंटीग्रेटेड सर्किट का इस्तेमाल होता था। और ये सभी आपको पता होना चाहिए। फर्स्ट जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब इस्तेमाल होता था, सेकेंड में ट्रांजिस्टर्स इस्तेमाल होते थे, थर्ड जनरेशन में, थर्ड में क्या था? आईसीज का इस्तेमाल हुआ था, यानी इंटीग्रेटेड सर्किट का इस्तेमाल हुआ। फोर्थ में वीएलएसआई यानी वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन का इस्तेमाल हुआ, और फिफ्थ में यूएलएसआई यानी अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, और साथ में एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी इस्तेमाल किया गया। तो ये सभी आपको याद रखना है, एग्जाम में अधिकांश यहाँ से भी सवाल पूछ लेते हैं। चलो अगला सवाल आपको बताना है, और जिन बच्चों को Libreoffice में दिक्कत है तो Libreoffice नाम की प्लेलिस्ट आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी, जहां पर Libreoffice Writer, Libreoffice Calc और Libreoffice Impress के क्लास आप देख सकते हैं। जिनको Calc के जो फार्मूले हैं उनमें कोई दिक्कत है तो वो भी क्लास हमने ऑलरेडी आपको करा दी है, वो भी क्लास आप लोग कर सकते हैं। किस मेमोरी में रखा डेटा अस्थायी होता है और कंप्यूटर बंद होने पर स्वतः नष्ट हो जाता है, यानी किस मेमोरी का डेटा अस्थायी या टेम्परेरी होता है। तो यहाँ पर क्या होगा, एक तो दिया है random access memory, read only memory, compact disk या फ्लॉपी डिस्क। तो सही जवाब होगा पहला, इसे आप रैम शॉर्ट में लिखते हैं, यानी रैंडम एक्सेस मेमोरी में जो भी डेटा होता है वो अस्थायी होता है, यानी वो आपका टेम्परेरी होता है। और जैसे ही आपका कंप्यूटर शटडाउन होता है, पावर सप्लाई बंद होती है, तो रैम के अंदर जो भी डेटा होता है सारा का सारा डिलीट हो जाता है, इरेज हो जाता है। निम्न हार्डवेयर डिवाइसों में कौन सी इकाई डेटा पर गणितीय कार्य करती है? देखो, निम्न हार्डवेयर डिवाइसों में कौन सी इकाई डेटा पर गणितीय कार्य करती है, इसका आंसर आप लोग देंगे। इसका जवाब आपको करना है कमेंट बॉक्स में क्या हो जाएगा। निम्न हार्डवेयर डिवाइसों में कौन सी इकाई डेटा पर गणितीय कार्य करती है? <clears throat> तो इसका जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर पहला ए एल यू हो जाएगा, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट आपका सही जवाब है, ठीक है, ए एल यू हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन में आपको बताना है रोम के किस किस्म के डेटा को परावैंगनी प्रकाश के माध्यम से डिलीट किया जा सकता है, यानी अल्ट्रावायलेट रेज के माध्यम से आप डिलीट कर सकते हैं रोम के किस किस्म के डेटा को, <clears throat> ठीक है।
पीरोम में, ईपी रोम में या ईपी रोम के अंदर। ऑप्शन यहाँ पे भी होगा, जो आपका ईपी रोम होता है इसे कहते हैं erasable programmable read only memory, यानी ये इरेजेबल होता है, इसको हम डिलीट तो कर सकते हैं बट इसको अल्ट्रा वायलेट रेज के माध्यम से ही कर सकते हैं, यानी परावैगनी प्रकाश के माध्यम से ही ईरोम के डेटा को हम डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। और एक होता है आपका ई पी रोम, इसका मतलब होता है electrically erasable programmable read only memory, यानी इसके डेटा को हम इलेक्ट्रिकली इरेज कर सकते हैं, ये ध्यान रखना है। तो अभी यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है। Libreoffice में सीट में कर्सर को पहले सेल A1 में किस शॉर्टकट की से ले जा सकते हैं? अगर हम A1 cell में जाना चाह रहे हैं तो हमें कौन सा की प्रेस करना पड़ता है? A1 cell में हम अगर कर्सर को ले जाना चाहें तो कौन सा की प्रेस करना पड़ेगा? कंट्रोल के साथ में आपको होम बटन दबा देना है। कंट्रोल होम से क्या होगा, आप A1 cell में आ जाओगे, फर्स्ट सेल में आ जाओगे। राइटर डॉक्यूमेंट में बाय डिफॉल्ट टेक्स्ट का अलाइनमेंट क्या होता है? जब आप Libreoffice Writer में कुछ टाइप करते हैं तो जो भी आप टाइप करोगे, जो टेक्स्ट आपका होगा वो कहाँ पे रहेगा? सेंटर में रहेगा, राइट में रहेगा या लेफ्ट में रहेगा? तो हमेशा बाय डिफॉल्ट जो अलाइनमेंट होगा वो राइट साइड से होता है, सॉरी वो लेफ्ट साइड से होता है। तो ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा लेफ्ट, यानी वी। जब भी आप अपनी कॉपी पर लिखते हैं तो भी आप क्या करते हैं, लेफ्ट साइड से ही लिखना शुरू कर देते हैं। तो वैसे ही हमारे कंप्यूटर के अंदर बाय डिफॉल्ट जो अलाइनमेंट सेट होता है वो लेफ्ट होता है, बाकी आप चाहें तो राइट कर सकते हैं, आप चाहें तो सेंटर कर सकते हैं। लेफ्ट की शॉर्टकट की कंट्रोल एल होती है, राइट की कंट्रोल are होती है और सेंटर की कंट्रोल ई होती है। Libreoffice Writer में प्रिंट प्रीव्यू के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है? अगर आपको प्रिंट प्रीव्यू देखना है कि हमारा जो प्रिंट होगा वो कैसा निकलेगा, आप उसका प्रीव्यू देखना चाह रहे हैं, तो राइटर में क्या शॉर्टकट की इस्तेमाल कर सकते हैं? कंट्रोल शिफ्ट ओ, ये होती है शॉर्टकट की प्रिंट प्रीव्यू की। कंट्रोल शिफ्ट ओ से आप क्या कर सकते हैं, प्रिंट प्रीव्यू देख सकते हैं। तो आंसर इसका पहला होगा। अगर आपसे पूछें कि प्रिंट प्रीव्यू की कमांड हमें किस मेनू में मिलती है तो इसका जवाब क्या होगा? फाइल मेनू में मिलती है। फाइल मेनू के अंदर जाओगे तो प्रिंट प्रीव्यू की कमांड आपको मिलेगी। अगला सवाल है, Libreoffice Writer में डॉक्यूमेंट के टेक्स्ट को इटैलिक करने के लिए किया जाता है। अगर आप किसी टेक्स्ट को इटैलिक बनाना चाह रहे हैं, यानी थोड़ा ऐसे तिरछा लिखना चाह रहे हैं, तो क्या शॉर्टकट की इस्तेमाल कर सकते हैं? इटैलिक अगर लिखना चाह रहे हैं तो कंट्रोल के साथ में हमें आई प्रेस करना पड़ेगा, यानी उस वर्ड को हमें सेलेक्ट करना होगा और कंट्रोल आई प्रेस करना होगा। इससे क्या होगा, थोड़ा सा इटैलिक हो जाएगा, ऐसे करके कुछ लिख जाएगा। जैसे मैंने की लिखा यहाँ पे, थोड़ा तिरछा लिख दिया है, तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं कंट्रोल आई को प्रेस करके।
ठीक है, बाकी आपको पता है कंट्रोल आर से राइट अलाइन होता है, एल से लेफ्ट होता है और यहाँ अल्ट जे का कोई मतलब नहीं है, कंट्रोल जे होता है जो कि जस्टिफाई करने के लिए होता है, तो ये ध्यान रखना है। Libreoffice कैल्क में सेल की डिफॉल्ट ऊंचाई कितनी होती है? सेल की डिफॉल्ट हाइट आपसे पूछी है Libreoffice कैल्क में, बाय डिफॉल्ट सेल की हाइट क्या होती है? तो इसका जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, 0.18 इंच ये डिफॉल्ट हाइट होती है Libreoffice में एक सेल की। Libreoffice कैल्क में अधिकतम कितनी सीट जोड़ सकते हैं? मैक्सिमम जो आपकी सीट होती है Libreoffice कैल्क में वो कितनी ऐड कर सकते हैं? बाय डिफॉल्ट देखें तो एक सीट होती है केवल, बट मैक्सिमम यहाँ पर हम कितनी ऐड कर सकते हैं? तो प्लस बटन से हम सीट को ऐड करते हैं। प्लस बटन जो आपके आ, सीट में होता है जब आप वर्क करते हैं किसी वर्कबुक पर, तो वहाँ पर जो वर्कशीट होती है उसमें आपने ऐसा प्लस का निशान देखा होगा, इस पर जैसे क्लिक करते हैं तो नई सीट ऐड हो जाती है और हम दस हज़ार सीट ऐड कर सकते हैं, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल है एड्रेस 127.0.0.0 कहलाता है। इसे आप लूप बैक एड्रेस कहते हैं, रिजर्व एड्रेस कहते हैं, ब्रॉडकास्ट एड्रेस होता है या मल्टीकास्ट होता है। तो ये किस प्रकार का एड्रेस होता है इसके बारे में आपको बताना है। चलिए जवाब करेंगे सभी साथी, कौन सा यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। तो ये आपका कैसा होता है? लूप बैक एड्रेस होता है। 127.0.0.0 लूप बैक एड्रेस है, ऑप्शन नंबर पहला करेक्ट है। डिफॉल्ट रूप से Libreoffice कैल्क में कितनी वर्कशीट होती हैं? डिफॉल्ट रूप से Libreoffice कैल्क में वर्कशीटों की संख्या बतानी है। बाय डिफॉल्ट जैसा अभी हमने आपको बताया वन सीट होती है, तो यहाँ पर आंसर बी हो जाएगा, बाय डिफॉल्ट वन होती है। बाकी हम ऐड करना चाहें तो दस हज़ार तक ऐड कर सकते हैं। अगला सवाल है Libreoffice कैल्क स्प्रेडशीट में रो की संख्या कितनी होती है? Libreoffice कैल्क स्प्रेडशीट में रो की संख्या आपको बतानी है कितनी होती है। तो अगर आप देखो Libreoffice कैल्क में जो रो होती हैं वो दस अड़तालीस पाँच सौ छिहत्तर होती हैं। फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर, ये टोटल आपकी रो होती हैं। अगला सवाल है ईमेल डिलीट होने पर कहाँ स्टोर होती है? जब आप किसी मेल को डिलीट कर देते हैं तो वो कहाँ पर स्टोर हो जाती है? इसका जवाब क्या होगा? ऑप्शन डी हो जाएगा, वो ट्रैश फोल्डर में स्टोर हो जाती है। किसी फॉर्मूले में सेल एड्रेस यहाँ पर ए फोर दिया है और फोर के आगे डॉलर का साइन है, इसका मतलब क्या है? <clears throat> ये आपका रिलेटिव सेल रेफरेंस होता है, एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस होता है, मिक्स्ड सेल रेफरेंस होता है या सभी। देखिए सेल का जो एड्रेस होता है वैसे अगर देखोगे तो ए फाइव या ए फोर एक सेल का एड्रेस है, इसका मतलब कॉलम नंबर, कॉलम हमारा ए है और रो हमारा फोर है, ए फोर ये हमारा एक सेल का एड्रेस हो गया। अब अगर इसके आगे हमने क्या किया, यहाँ पे डॉलर लगा दिया फोर के आगे, फोर क्या है, ये हमारा रो नंबर है और रो के आगे डॉलर लगा दिया, इसको कहते हैं मिक्स्ड सेल रेफरेंस। ये कैसा हो गया, मिक्स्ड सेल रेफरेंस हो गया। अगर कॉलम के आगे भी डॉलर लगा देंगे तो ये कैसा हो गया, तो इसको कहते हैं एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस। ये होता है एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस। और सिंपल जो ये फोर दिया है इसको कहते हैं रिलेटिव सेल रेफरेंस। तो याद रखोगे रिलेटिव का मतलब सिंपल जो ए फोर ए फाइव ऐसे कुछ होता है। अगर डॉलर का साइन आ जाता है कॉलम से पहले या रो से पहले तो मिक्स होगा, और दोनों में अगर है तो ये एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस हो जाएगा। तो अभी यहाँ पर हमारा सी ऑप्शन करेक्ट है, मिक्स्ड सेल रेफरेंस से आप बोलेंगे। अगला सवाल देखो, इंटरनेट टेक्नोलॉजी में एस एम आई एम ई का फुल फॉर्म क्या होता है? तो यहाँ पर इसका मतलब होगा secure multipurpose internet mail extension, option number पहला सही जवाब है। अगला सवाल देखो, यूपीआई पिन कितने डिजिट का होता है? यूपीआई का मतलब क्या होता है, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस होता है। और इसमें जो पिन होता है यूपीआई में, वे कितने कितने अंकों का होता है, ठीक है, इसका पिन कितने अंकों का होता है ये बताना है आपको। तो ध्यान रहे ये चार से छः डिजिट का हो सकता है, चार से लेकर के और छः डिजिट का हो सकता है, ठीक है। तो आंसर हमारा यहाँ पे भी होगा फोर टू सिक्स हो सकता है। अगला सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एन यू पी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ये सवाल भी काफ़ी एग्जाम में आ चुका है। एन यू यू पी का पूरा नाम क्या होता है? इसका मतलब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी होगा, नेशनल यूनिफाइड यूएसएसडी प्लेटफॉर्म होता है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, ट्विटर में ट्वीट करते समय अधिकतम कितने कैरेक्टर प्रयोग कर सकते हैं? यानी ट्विटर में ट्वीट करते समय मैक्सिमम कितने कैरेक्टर आप इस्तेमाल कर सकते हैं, कितने कैरेक्टर हो सकते हैं? तो 280 कैरेक्टर हो सकते हैं, ऑप्शन हमारा सी है यहाँ पर 280 कैरेक्टर। अगला सवाल देखो, आर एस दो लाख से पाँच लाख के बीच ट्रांसफ़र करने पर कितना चार्ज लगता है? तो ये सवाल भी काफ़ी आता है। तो दो लाख से पाँच लाख रुपए के बीच में अगर आप ट्रांसफ़र करते हैं तो कितना चार्ज लगता है? ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का चार्ज लगता है। आंसर यहाँ पर होगा पहला ट्वेंटी फाइव। यहाँ पर पूछा गया है निम्न में से मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है? इसमें क्या बताना है, मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है? विंडोज है, एंड्रॉइड है, आईओएस है, ऑल ऑफ द अबव, उपरोक्त सभी।
तो देखो अगर आप ध्यान दो, एंड्रॉयड तो सबको पता है, एंड्रॉयड एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है। आईओएस की अगर हम बात करते हैं तो ये भी आपका एप्पल मोबाइल फ़ोन के लिए होता है एक ऑपरेटिंग सिस्टम। बट आपने ध्यान दिया विंडोज़ मोबाइल फ़ोन भी होते हैं, यानी विंडोज़ भी मोबाइल फ़ोन के लिए एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। बहुत सारे विंडो फ़ोन भी होते हैं, आते हैं। तो यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, डी करना पड़ेगा, ऑल ऑफ these. जिन बच्चों ने जुलाई एग्जाम बैच लिया है उनको हमने बहुत ही डिटेल में पढ़ाया है मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में और कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में, तो शायद आप लोगों ने सीखा है, वहाँ पे पढ़ा होगा। तो विंडोज़ भी हो जाएगा यहाँ पे, एंड्रॉइड हो जाएगा आपका, आईओएस भी हो जाएगा। ये सभी मोबाइल फ़ोन के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम है, याद रखना है। अगला सवाल का जवाब करना है, AVRS की फुल फॉर्म क्या होती है? AVRS का पूरा नाम आपको बताना है, इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा। AVRS का मतलब होता है आधार बेस्ड रेमिटेंस सर्विस, तो ऑप्शन पहला यहाँ पे होगा आधार बेस्ड रेमिटेंस सर्विस। अगला सवाल देखो क्या पूछा गया है, यहाँ पर आपसे पूछा है कौन सी आउटपुट डिवाइस नहीं है। इसमें क्या बताना है, कौन सी आउटपुट डिवाइस नहीं है। प्लॉटर, मॉनिटर, लाइट पेन या प्रिंटर, इसमें से आउटपुट डिवाइस कौन सी नहीं है। एक ऐसा है जो आउटपुट नहीं है, तो देखो प्लॉटर कैसा है, आप बोलोगे सर आउटपुट है। मॉनिटर कैसा है, आउटपुट है। प्रिंटर कैसा है, आउटपुट है। तो यहाँ पर लाइट पेन हो जाएगा जो कि इनपुट डिवाइस है। कैसी है ये, आपकी इनपुट डिवाइस है, और इनको, इसको आप क्या बोल सकते हैं, इनपुट के साथ साथ में पॉइंटिंग डिवाइस भी बोल सकते हैं। लाइट पेन एक पॉइंटिंग डिवाइस भी होता है। अगला सवाल है, टेम्परेरी मेल सुरक्षित होता है। जो टेम्परेरी मेल होता है वो कहाँ पर सेव रहता है, सुरक्षित रहता है। टेम्परेरी मेल आपका कहाँ रहेगा, ड्राफ्ट फोल्डर के अंदर आएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा, ड्राफ्ट फोल्डर में रहता है। तो आज का सेशन बस यहीं तक था। उम्मीद करता हूँ आप सभी को क्लास पसंद आया होगा। क्लास अच्छा लगा हो उसको लाइक करना है, शेयर करना है, और जो भी साथी चैनल पर पहली बार हैं आप सभी सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना है ताकि नोटिफिकेशन भी आप सभी को मिलता रहे। और जिनका भी एग्जाम अगस्त में होने वाला है, आप सभी के लिए न्यू बैच आज लॉन्च हो चुका है 8 जून को। आप अपना अभी एडमिशन ले सकते हैं। अभी आपको 50% ऑफ पर बैच मिल जाएगा, जो कि एक कंप्लीट बैच होने वाला है। एक डुअल बैच है जिसमें थ्योरी का भी बैच होगा और MCQs का भी बैच होगा। तो इसे आप 50% ऑफ यानी 399 रुपये में अभी आप इसे ले सकते हैं। अगर कोई सवाल है आपका तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं nine four five double two double nine four six पर। और जिन बच्चों का एग्जाम जुलाई में होने वाला है, आप सभी के लिए भी बैच हमारे मोबाइल एप्लीकेशन पर चल रहा है। शाम छः बजे आपको क्लास मिलती है, तो आप जुलाई बैच भी एक कंप्लीट बैच है थ्योरी प्लस MCQs का, उस बैच में अपना एडमिशन ले सकते हैं। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए good night, thank you, bye bye.